नमस्कार, मैं हूँ शुभम शंकरधर, स्वागत है आपका Economicom में। अर्थात की नई किश्त लेकर मेरे साथ स्टूडियो में Money9 के एडिटर anshuman tiwari जी आ गए हैं। सर, बहुत स्वागत है आपका। क्या नया विषय है आज, क्या जानने को मिलेगा, समझने को मिलेगा?
शुभम, आज हम महंगाई पर चर्चा करेंगे क्योंकि महंगाई भारत के लिए ही नहीं, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पर पूरी अर्थव्यवस्था, आर्थिक व्यवस्था के उलट पलट की का बड़ा कारण बनी है। भारत में महंगाई की आदत है, पर जो अब महंगाई हमारे सामने खड़ी है, जिस महंगाई में हम बीच में प्रवेश कर रहे हैं, जिसके बीच में खड़े हुए हैं, ये लगभग बिल्कुल नए तरीके की महंगाई है, वो महंगाई नहीं है जिसे हम आमतौर पर देखते रहें। तो हम समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर भारत की महंगाई के चरित्र और प्रकृति में बदलाव क्या हुआ है, जिसके कारण रिजर्व बैंक को, सरकार को, सबको अपने सारे आकलन बदलने पड़ रहे हैं।
बिल्कुल, तो आज अर्थात का विषय जो है वो महंगाई है। विषय आपको पुराना लग सकता है लेकिन नज़रिया एकदम नया है, क्योंकि इस बार जो महंगाई पर अंशुमान जी डिस्कशन कर रहे हैं, हम डिस्कशन कर रहे हैं, वो महंगाई बिल्कुल वैसी नहीं है जिसकी हमें आदत है। आज अर्थात पर चर्चा होगी, इसके बाद आपके सवालों के जवाब होंगे, किस्सों के सिक्के से अंशुमान जी पर्दा उठाएंगे और इनकम से जुड़ी एक कोई खास बात, कोई खास सीख, कोई नुस्खा, कोई पर्चा देकर जाएंगे जो हमारे और आपके काम आएगी। तो आज के अर्थात की शुरुआत करते हैं जिसका विषय है महंगाई। देश के हर आम और खास को प्रभावित करती है महंगाई, लेकिन अब इसकी संरचना कुछ जटिल हो रही है। अंशुमान जी का मानना है कि इस बार की महंगाई अनोखी है, अलग है। अलग है वो उन तमाम महंगाइयों से जिनकी हमें आदत पड़ चुकी है। चलिए अंशुमान जी से ही समझते हैं, सर ये किस तरह अलग है, कैसे इसकी प्रकृति महंगाई की जो आप कह रहे हैं नई है, किस तरह नई है?
शुभम, अर्थव्यवस्था को अक्सर आमतौर पर बहुत अच्छे तरीके से अगर समझा जाए तो उसे हम स्वास्थ्य या चिकित्सा के के मेटाफर के साथ या रूपक के साथ समझ सकते हैं। अब यहाँ आप ये समझने की कोशिश करिए, हम जहाँ खड़े हैं, और इसलिए हम महंगाई की महंगाई हमारे टॉप ऑफ द माइंड में हमेशा रहती है भारत के लोगों की, लेकिन ये आपके लिए जानना ज़रूरी है क्योंकि इससे आपका, आपके जीवन में और अगले छः महीने और साल भर में आपका खर्च, आपका निवेश, आपकी बचत, आपकी कमाई कैसे प्रभावित होगी और कैसे सरकारें हार गई हैं। केंद्र सरकार और रिजर्व बैंक इस महंगाई के सामने हार रहे हैं, वो कैसे और क्यों हार रहे हैं, ये देखना हमारे लिए ज़रूरी है। अगर हम चिकित्सा के या इलाज के के मेटाफर से समझने की कोशिश करें तो भारतीय अर्थव्यवस्था को आप मरीज मान सकते हैं जो बीमार है। उसकी नई बीमारी महंगाई है, पुरानी बीमारी महामारी से उसका शरीर जर्जर था, मांग नहीं थी, निवेश नहीं थी, शरीर में तमाम कमजोरियां थीं जो कोविड के साथ आई थी। पुराने रोग के रोग के इलाज के लिए उसे सस्ते खर्च का विटामिन दिया जा रहा था जिससे कि वो खड़े होकर दौड़ना शुरू कर दे और ताकत वापस गेन कर ले। इस बीच महंगाई आ गई, यानी उस एक नई बीमारी आ गई।
उस महंगाई की बीमारी को जो मौजूदा दी गई दवा है वो उसके लिए क्या उसका उसके लिए कुपथ्य है, क्योंकि उस दवा के कारण वो बीमारी और ज़्यादा बढ़ सकती है।
बढ़ेगी बिल्कुल,
महंगाई की बीमारी के लिए सस्ता कर्ज कुपथ्य है या उसे दवा या उस नुकसान बढ़ाने वाल, वाली मेडिसिन थी। तो नए नया इलाज नई बीमारी आई तो पुराने पुरानी बीमारी का इलाज बंद हुआ, सस्ते कर्ज का विटामिन बंद कर दिया गया क्योंकि सस, आ, शरीर की कमजोरी और बढ़ने का खतरा था। रिजर्व बैंक ने एक महीने में दो बार ब्याज दर बढ़ाई, सरकार ने पेट्रोल डीजल पर टैक्स घटाया, वित्त मंत्रालय ने अपनी ताजा रिपोर्ट में कहा कि हम महंगाई को नियंत्रित करने की हर संभव कोशिश करेंगे। नतीजा क्या निकला? नतीजा ये निकला कि दोनों हकीमों ने, रिजर्व बैंक ने और सरकार दोनों ने ऐलान कर दिया कि महंगाई की बीमारी भी और बढ़ेगी, आपको भी लंबे समय तक महंगाई में रहना पड़ेगा, शरीर भी उसी हिसाब से अनुपात से कमजोर होता रहेगा, यानी चीजें बेहतर नहीं होंगी।
और बढ़ेगी,
कोई भी कहेगा एक ऐसा इलाज था जिसमें मरीज का को कमजोर भी किया गया, लेकिन नतीजा मर्ज बढ़ने के तौर पर सामने आ रहा है।
बिल्कुल,
रिजर्व बैंक के कह रहा है कि महंगाई में अगर आप अभी अभी छः फीसदी में हैं तो इसके बाद साढ़े सात फीसदी में पहुंचेंगे। नोमुरा कह रहा है नौ फीसदी की फूड इन्फ्लेशन होने वाली है, है।
खुद नहीं
ऐसा क्या हुआ? आमतौर पर महंगाई रोकने की जो रणनीतियां हैं वो महंगाई के कम होने के तौर पर सामने आती, पर यहाँ उल्टा हो रहा। महंगाई रोकने के लिए जो जो इलाज किए जा रहे हैं उनके कारण महंगाई बढ़ने की या उनसे महंगाई कम से कम तत्कालिक तौर पर न थमने की संभावनाएं जाहिर की जा रही। रिजर्व बैंक इस बात को लगभग खुलकर स्वीकार कर रहा है। अब हमें यहां समझना पड़ेगा कि हम जिस महंगाई को 2016-17, 2012-13 में, में फेस करते थे और जिस महंगाई को हम 2022 में फेस कर रहे हैं उसमें फ़र्क क्या है।
फर्क क्या है,
भारत के लिए महंगाई नई नहीं है, हमें महंगाई की आदत है। हम हम दुनिया की उन अर्थव्यवस्थाओं में हैं जहां आमतौर पर अगर आप लंबी अवधि में भारत की आर्थिक विकास दर को देखें तो वहां महंगाई की दर आमतौर पर जीडीपी की दर से हमेशा ज़्यादा रही, और यही वजह भारत में लोगों की कमाई और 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 जीवन स्तर का अंतर बताता है कि हम जितना कमाते हैं देश की आय जिस गति से बढ़ती है, ज़िंदगी जीने की लागत उससे ज़्यादा बढ़ती है।
ज़्यादा ही रहती है,
ये एक स्थायी सच है। पर स्थायी सच में नया क्या है और कौन सी कौन सी नई चीज़ें हमारे हमारी महंगाई के भीतर आ चुकी हैं जो इससे पहले पिछले दो दशकों में कभी नहीं देखी गई, पिछले 20 साल में।
कभी नहीं है,
और इसलिए हम ये कह रहे हैं कि वो महंगाई नहीं, 20 साल में सबसे नई किस्म की महंगाई और ज़्यादा, जैसे वायरस के तौर पर एक वायरस म्यूटेट होकर वापस लौटता है तो भारत की महंगाई म्यूटेट होकर वापस लौटी है और नई ताकत के साथ लौटी, इसको समझना ज़रूरी है।
वापस लौट
तो ये महंगाई का जो नया स्वरूप है इसके भीतर हम जाएं इससे पहले समझना जरूरी है कि भारत की खुदरा महंगाई रूस और यूक्रेन के युद्ध की देन नहीं है। ये रूस और यूक्रेन का युद्ध शुरू होने के पहले से बढ़ रही है, पिछले सात महीने से बढ़ रही है। रिजर्व बैंक ने महंगाई की सहनीयता का स्तर तय करने के लिए चार से छह फीसदी का एक खुदरा महंगाई का बैंड तय किया, यानी महंगाई को मिनिमम चार फीसदी और मैक्सिमम छह फीसदी होना चाहिए।
होना चाहिए,
चार फीसदी से कम महंगाई उत्पादकों का का कारोबारियों का नुकसान करेगी और छह फीसदी से ऊपर की महंगाई उपभोक्ताओं का नुकसान करेगी।
उपभोक्ताओं पर भारी पड़ेगी,
लेकिन भारत में महंगाई की उपभोक्ता महंगाई छः चार से छः फीसदी के बीच रही, यानी न्यूनतम स्तर के बीच अभी तक नहीं आई और अब वो छः फीसदी से पार होकर साढ़े सात और आठ फीसदी के पा, पा, की तरफ जा रही। सस्ता कर्ज कर्ज वापस लिए जाने के बाद भी महंगाई की दर में साढ़े सात और आठ फीसदी के आसपास के आकलन हमारे पास आ, मिल रहे हैं। एक चीज़ हमें यहाँ और ध्यान रखना जरूरी है, जिस पर हम आगे फिर बात करेंगे इसी इस, आ, इसी चर्चा में, कि ये सारे आकलन तकनीकी हैं, ये सारे आकलन टेक्निकल हैं जो रिजर्व बैंक और सरकार देता, देती है। वास्तविक महंगाई वो है जो हमें महसूस होती है और वो बिल्कुल इससे अलग है, और वो कितनी है इस पर भी हम आगे चर्चा करेंगे।
सर, सबसे पहले आप इसी दुविधा का जवाब दीजिए कि ये दुविधा है क्या? महंगाई बढ़ती है, कर्ज महंगा कर दीजिए, महंगाई नीचे आ जाएगी, ये एक स्थापित तथ्य था, सत्य था। अब क्या ये वैक्सीन बेकार हो रही है? क्या ये दवा काम नहीं कर रही है?
हाँ, क्योंकि इस ये वैक्सीन खतरनाक है और इस वैक्सीन का अपना साइड इफेक्ट है। अर्थव्यवस्था की रिकवरी को दांव पे लगाकर रिजर्व बैंक को ब्याज दरों में बढ़ोतरी करनी पड़ी और सस्ते कर्ज को कम करना पड़ा। हमें यह जानना जरूरी है कि भारतीय अर्थव्यवस्था की उदारीकरण के बाद उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे के बाद से विकास दर को के बाद से भारत की अर्थव्यवस्था में सस्ता कर्ज और सस्ता क्रेडिट बहुत बड़ा रोल प्ले करता रहा है।
रोल प्ले करता
बल्कि 2016-17 के बाद कंज्यूमर क्रेडिट भारत में डिमांड की बड़ी वजह था। हमने एनबीएफसी पर अपने एक Economicom में चर्चा भी की थी और बताया था कि भारत में रिटेल क्रेडिट कमर्शियल क्रेडिट से ज़्यादा बड़े हिस्से में पहुंच गया है। तो अब रिजर्व बैंक को ऐसा क्यों करना पड़ रहा है कि भारत की अर्थव्यवस्था जो गड्ढे से निकलकर बाहर खड़ी लटकी हुई थी, गड्ढे में जाने से पहले लटकी हुई थी, उसके सर के ऊपर एक नया बोझ डालने क्यों रख दिया गया?
बिल्कुल
हम अमेरिका से बिल्कुल अलग है। अमेरिका की अर्थव्यवस्था में महंगाई तेज ग्रोथ के साथ आई, अमेरिका की अर्थव्यवस्था में बहुत तेज रिबाउंड आया था, बहुत तेज रिकवरी आई थी और उस रिकवरी के बीच में ये इन्फ्लेशन आई जिसके बाद वह ब्याज दरें बढ़ना शुरू हुई।
ये बॉन्ड
भारतीय अर्थव्यवस्था तो, तो अभी नकारात्मक ग्रोथ से पॉजिटिव स्थिति में आई थी। रिजर्व बैंक को सामान्य परिस्थितियों में महंगाई की आग थमने की का भरोसा क्यों नहीं हुआ? हमारे हमारे इस आज के शोध का या इसको समझने की वजह यह है कि आखिर रिजर्व बैंक महंगाई को ऐसे ही क्यों नहीं छोड़ सकता था?
बिल्कुल
छोड़ देता, इकोनॉमी की ग्रोथ आने देता, थोड़ी बहुत इकोनॉमी में महंगाई चलने चलने दी जाती, पर रिजर्व बैंक ऐसा क्यों नहीं कर पाया? रिजर्व बैंक को अचानक एक फ्लेजलिंग रिकवरी की को के ऊपर पत्थर रख देना पड़ा और ब्याज दरों में इतनी बढ़ोतरी करनी पड़ी कि माना जा रहा है कि भारत में रेपो रेट छह से साढ़े छह फीसदी पहुंच जाएगी, बॉन्ड यील्ड आठ फीसदी है, आम उपभोक्ताओं के लिए कर्ज दहाई के अंकों में पहुंच ही चुके हैं दस ग्यारह फीसदी।
हो सकती है,
यानी जिस जो दौड़ रही थी गाड़ी उसका टायर आपको क्यों पंचर करना पड़ा और सामान्य परिस्थितियों में महंगाई जिसे ऐसे ही छोड़ दिया जाता था उसमें क्यों दखल देना पड़ा, यह समझना जरूरी है। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है शुभम, पहली बार ऐसा हुआ कई दशकों में, यह पहला मौका है शायद हाल फिलहाल के आ, के 10-12 सालों में जब इन्फ्लेशन या महंगाई आ, अपने सारे घरों में फैल गई है। इतनी बहुआयामी और इतनी ब्रॉड बेस्ड इन्फ्लेशन भारत में पहली बार आई है। आ, पहले महंगाई का दबाव खाद्य सामानों के वर्ग में रहता था, उसमें भी सीजनल इन्फ्लेशन होती थी, प्याज महंगा हुआ, टमाटर महंगा हुआ, आलू महंगा हुआ, कभी दूध महंगा हो गया, कभी सीजन में फसल की सप्लाई आ, कम होने से हो गया।
प्याज महंगा हो गया, आलू महंगा हो गया,
ईंधन दूसरा हिस्सा था जहां कीमतों में बढ़ोतरी, कच्चे तेल की कीमतों में ऊपर में बढ़ोतरी के साथ होती थी, सरकार के टैक्सेशन में बढ़ोतरी के साथ होती थी। ईंधन और खाद्य से बाहर की जो कोर महंगाई थी वो आमतौर पर कंट्रोल्ड थी, पांच फीसदी सब फाइव परसेंट लेवल पर बनी हुई थी। और इसलिए रिजर्व बैंक, हमारे आपकी जेब पर क्या असर पड़ता है इसे हम थोड़ी देर के लिए छोड़ दें, उसे हम आगे आएंगे। रिजर्व बैंक आर्थिक रूप से महंगाई को लेकर बहुत ज्यादा परेशान नहीं होता था। छह साढ़े छह फीसदी अगर दो तीन महीने में पहुंच गई तो फिर वो घटकर छह फीसदी से नीचे चार से छह फीसदी के बैंड में आ जाएगी, क्योंकि महंगाई का जो की जो बुनियाद है, जो फंडामेंटल महंगाई है, वो हमेशा कंट्रोल में रहती थी।
आ जाएगा।
अब हमें ये समझ, हमें भीतर उतर कर ये देखना होगा कि कहां से रिजर्व बैंक महंगाई की लड़ाई हारने का ऐलान कर रहा है, क्या देखकर रिजर्व बैंक को को महंगाई की लड़ाई लड़ाई में हार का ऐलान करना पड़ा।
बिल्कुल, तो अंशुमान जी की अब तक की बात से ये समझ आ गया कि अब तक भारत में जब महंगाई होती थी तो वो किसी एक कमरे में जैसे आग लग गई घर के, इस तरह होती थी। प्याज महंगा हुआ, कंट्रोल कर लिया गया, आलू महंगा हुआ, कंट्रोल कर लिया गया, पेट्रोल डीजल महंगा हुआ, लेकिन पहली बार शायद ऐसा हुआ है कि अगर महंगाई को आप एक घर मान लें तो उसके हर कमरे में आग लगी है। अब हर कमरे में आग लगी है तो हर कमरे का हाल कैसा है ये अंशुमान जी से आगे समझते हैं। सर, सबसे पहले खाद्य महंगाई वाले कमरे में चलिए, वहां स्थिति क्या है?
हाँ, हमारे लिए सबसे पहले समझना जरूरी है, नोमुरा की इसी हफ्ते रिपोर्ट आई रिपोर्ट आई जिसमें उसने कहा कि भारत में फूड इन्फ्लेशन नौ फीसदी हो जाएगी।
नौ फीसद
अभी हम फूड इन्फ्लेशन आठ परसेंट की फूड इन्फ्लेशन पर बैठे हुए हैं जिस हफ्ते हम इसको रिकॉर्ड कर रहे हैं। क्रिसिल का एक ताज़ा नंबर आया है, एक डेटा आया है जो हमें बताता है कि भारत में का, का जो खुदरा मूल्य सूचकांक है, यानी जो रिटेल प्राइस है जिसके बेस पर रिजर्व बैंक हमारे आपके कर्ज को महंगा या सस्ता करता है, उसका उसमें खाद्य सामानों का वजन छियालीस फीसदी है। यानी अगर वो सौ किलो का का सूचकांक है तो उसमें छियालीस छियालीस किलो का वजन आ, हमारे आपके खाने पीने की बास्केट जिसमें कि पैक्ड फूड से लेकर रॉ फूड तक सारी चीज़ें शामिल हैं।
तो छियालीस किलो।
दो हज़ार उन्नीस के बाद इसमें दो हज़ार बाईस तेईस तक इस कैटेगरी की ग्रोथ रेट छह परसेंट के आसपास रही महंगाई की दर औसत, और लंबे समय में इसमें दो हज़ार उन्नीस का लॉकडाउन, सप्लाई शॉर्टेज से सारी चीज़ें शामिल थी, इसमें बढ़ोतरी दो हज़ार बाईस तेईस तक छह फीसदी के आसपास रही।
छः परसेंट
यानी रिजर्व बैंक का जो ओवरऑल बड़ा आ, आ, आंकड़ा है चार से छह फीसदी में, उसमें छह फीसदी का जो सबसे महत्वपूर्ण विभाजक बिंदु है उसके आसपास फूड इन्फ्लेशन हमेशा टिकी रही थी। लेकिन अब रिजर्व बैंक को ये लग रहा है, और ये बात वास्तव में सही है, कि भारत की खाद्य महंगाई जो छह फीसदी से नीचे गई ही नहीं, चाहे वो दो हज़ार उन्नीस का लॉकडाउन लगा हो, चाहे सप्लाई की शॉर्टेज हुई, चाहे एग्रीकल्चर की रिकॉर्ड ग्रोथ रेट रही हो चार परसेंट, चाहे भारत में आ, सस्ता सस्ता इंपोर्ट हो रहा हो, आ, ग्लट हो, लेकिन भारत में खाद्य महंगाई छह फीसदी से नीचे नहीं गई। अब खाद्य तेल की कीमतें, गेहूं की कीमतें, संभावित महंगाई चावल में आने वाली, ये सब मिलाकर इसे सात और आठ फीसदी के रेंज की तरफ खिसका चुके हैं, ले जा चुके हैं।
ले जाते हैं,
इसमें अगर सब्जियों की मौसमी महंगाई को आप निकाल भी दें तो भारत में खाद्य महंगाई, और यहाँ से सबसे महत्वपूर्ण बात जो हमें एज ग्राहकों के तौर पर, उपभोक्ताओं के तौर पर शुभम समझना और साथ ले जाना जरूरी है कि भारत में खाद्य महंगाई अपने अभी पूरे प्रकोप में आई नहीं है।
आई नहीं,
नोमुरा क्यों ये बात कह रहा है नौ फीसदी, उसकी वजह यहाँ है। भारत में खाद्य उत्पादन लागत पिछले एक साल में इक्कीस परसेंट बढ़ी है।
ओके,
डिफरेंट अलग अलग प्रोडक्ट्स की खाद्य उत्पादन लागत इक्कीस परसेंट बढ़ी। और हमें याद है कि जब हम एमएसपी पर चर्चा कर रहे थे तो हमने इस बात का जिक्र किया था कि एमएसपी में, भारत में खेती के सामानों की या खेती में के इनपुट्स की जो कॉस्ट बढ़ी है वो कॉस्ट ना तो एमएसपी में कवर होती है, और जब एमएसपी में कवर नहीं होती तो मार्केट में दूसरी जगह कीमतों में रिफ्लेक्ट होती है। केवल थोक मूल्य सूचकांक के में कृषि में उपयोग होने वाले प्रमुख चीजों की कीमतों का आंकड़ा देख लीजिए आप, और आपको उससे समझ में आएगा कि खाद्य महंगाई तो अभी शुरू हुई, अभी तो ये पार्टी महंगाई की शुरू हो रही है और इसलिए रिजर्व बैंक को ये सब करना पड़ा।
शुरू हुई है,
डीजल बावन फीसदी महंगा हुआ 2022 में, बावन दशमलव दो फीसदी।
बावन
उर्वरक साढ़े सात फीसदी महंगे हुए, जिसमें से सरकार ने काफी बड़ा हिस्सा अपने ऊपर एब्जॉर्ब कर लिया, खाद की कीमतें नहीं बढ़ने दी। कीटनाशक नाशक तो तेरह फीसदी चौदह फीसदी महंगे हुए, जिस पर कोई सब्सिडी नहीं।
महंगे हो गए,
पशु चारे की महंगाई अट्ठारह फीसदी के आसपास है। ये चार बड़े कंपोनेंट हैं जिसके लिए आपको किसी अर्थशास्त्री से मिलने की जरूरत नहीं, आप केवल थोक मूल्य सूचकांक में जाकर उसके स्ट्रक्चर में इनको देख लीजिए तो आपको दिखाई देगा कि ओवरऑल जो जो चीजें खेती के उत्पादन में इस्तेमाल होती हैं उनकी महंगाई इक्कीस फीसदी, यानी सामान्य महंगाई, भारत की उपभोक्ता महंगाई जो इस समय करीब साढ़े सात आठ फीसदी के आसपास है, उससे लगभग पौने तीन गुने ज्यादा की कीमत बढ़ चुकी है उन चीजों की जो आपके घर खाना पहुंचाने में या उगाने में लगाई जाती है।
देख लीजिए, बढ़ गई, लग जाते हैं,
और ये महंगाई थोक महंगाई की लगभग दो गुनी है, दो जो खाद्य के सामानों की कीमतों में बढ़ोतरी के कारण है।
दो गुनी है, बिल्कुल।
अब इसीलिए इसके बाद आप खरीफ के समर्थन मूल्य को देखें तो तर्क सही दिखाई देते हैं कि खरीफ का समर्थन मूल्य इस लागत को तो कवर करता ही नहीं जो लाग, जो लागत बढ़ी हुई है।
नहीं कर
इसीलिए सरकार ने गेहूं के एक्सपोर्ट पर पाबंदी लगा दी, चीनी के निर्यात का कोटा तय कर दिया, एक बार फिर कोटा तय करने की बात की जा रही है। भारत में इंपोर्ट ड्यूटी कम की गई कच्चे तेल के आयात पर, इन सारी चीजों पे हुआ, लेकिन खाद्य महंगाई पर इसका कोई असर नहीं।
कोई असर ना,
ये तीर अब कमान से छूटा है और ये अभी और आगे तक जाएगा।
छोटा है,
ये एक सबसे बड़ी वजह थी जिसके कारण रिजर्व बैंक को जानबूझकर एक किस्म से भारतीय अर्थव्यवस्था में के, के आगे बढ़ने की रफ्तार के आगे इतना बड़ा पत्थर रखना पड़ा कि नहीं, अब यहीं रुकना जरूरी है क्योंकि इससे ज्यादा बड़ा संकट हमारे सामने खड़ा हुआ है। ये हुई खाद्य महंगाई की बात।
सामने आ सकता है। बिल्कुल, खाद्य महंगाई में शायद इसीलिए सरकार भी हरकत में आई कि खाद्य तेल से आयात शुल्क को कम कर दिया गया, गेहूं के निर्यात पर पाबंदी लगा दी गई, चीनी के निर्यात पर भी सरकार सजग हो गई। तो शायद यही था कि आगे आने वाले दिन बहुत ज़्यादा भयानक ना हो जाए, गंभीर ना हो जाए, इसलिए सरकार पहले ही चेत गई। सर, ये बात खाद्य की हुई, ईंधन के कमरे में चलते हैं, अब दूसरे कमरे में एंट्री करते हैं। ईंधन वाले कमरे में क्या हाल है?
हाँ, अब ईंधन वाले कमरे में आप देखिए, सरकार ने आ, आ, टैक्स में कमी की आ, पेट्रोल डीजल के ऊपर, लेकिन अगर आप थोक और खुदरा मूल्य सूचकांकों को करीब से देखें तो इस टैक्स में कटौती का इनके ऊपर कोई असर नहीं हुआ, क्योंकि कच्चे तेल की कीमत 90 डॉलर पर बैरल के सरकारी अनुमान से बहुत ऊपर जा चुकी है। तेल कंपनियां 120 डॉलर पर बैरल का भी तेल खरीदे हुए बैठी हैं, अब 112 113 डॉलर के आसपास है। आ, माना जा रहा है कि 115 से 120 डॉलर का कच्चे तेल की कीमत न्यू नॉर्मल है। अब तो सारे लोग ये मान रहे हैं कि भारत में इस साल, भारत को इस साल 100 डॉलर के आसपास का औसत कच्चा तेल खरीदना होगा। कच्चे तेल की कीमत में 10 डॉलर पर बैरल की बढ़ोतरी से खुदरा महंगाई करीब 40 बेसिस पॉइंट बढ़ जाती है, ये रेशियो है। तो अब ईंधन वाली महंगाई में कच्चे तेल की बढ़ोतरी प्लस इसके साथ कमजोर होता रुपया, जो दोनों चीजें एक साथ चल रही, ये इस बढ़ोतरी को को और ज्यादा बढ़ा रही हैं। और अभी भी यह माना जा रहा है कि ईंधन की कीमतों में बढ़ोतरी का पूरा असर हमें ईंधन की कीमतों का, ईंधन को कच्चे तौर पर इस्तेमाल करने वाले वाल, वाले क्षेत्रों ने पूरी तरह उसे पास ऑन नहीं किया है। यह समझने के लिए हम थोक महंगाई के आंकड़े पर भी चर्चा करेंगे।
नहीं किया। अच्छा, और ये ईंधन की महंगाई तब समझिए जब सरकार ये कह रही है कि बहुत दिन से पेट्रोल डीजल की कीमतें नहीं बढ़ी हैं।
नहीं नहीं बढ़ी है।
अगर वो वाला थपेड़ा आ गया, वो वाली हवा चल गई तो महंगाई और भड़क सकती है।
तेल कंपनियां उसके लिए दबाव बना रही हैं शुभम, उन्होंने पूरा पूरी पूरा उनके एसोसिएशन ने सरकार से कहा है और ये बराबर ये बातें कही जा रही हैं कि भारत के कई सारे शहरों में में तेल की शॉर्टेजेस है या सप्लाई में शॉर्ट है।
दबाव बना रही है,
वो इसलिए है क्योंकि जितनी जितना नुकसान तेल कंपनियों के खाते में है उसका अगर आधा हिस्सा भी पास ऑन कर दिया गया तो ये महंगाई की दर जो अभी आठ नौ फीसदी आठ की फीसदी के आसपास है, ये डबल डिजिट में पहुंच जाएगी।
महंगाई भड़क जाएगी, डबल डिजिट में चली जाएगी,
और यही सरकार का सबसे बड़ा डर है, इसलिए वो टैक्स में कटौती के बाद भी ये इंश्योर नहीं कर पा रही है कि कम से कम इसके आगे ईंधन की कीमतें ना जाए।
ना जाए। बिल्कुल। तो दो कमरों में हम लोग एंट्री कराए, खाद्य में हुआ है, ईंधन में हुआ है। अब जो तीसरी महंगाई होती है वो खाद्य और ईंधन को अगर हटा दें तो उसको कहते हैं कोर इन्फ्लेशन। कोर इन्फ्लेशन में सब आता है, आपका परिवहन, आपकी शिक्षा, आपका स्वास्थ्य, सर्विसेज। यहां सर क्या स्थिति है, क्योंकि ये सबसे बड़ा हिस्सा है और यही महंगाई की दरअसल असली तस्वीर भी दिखाता है, कम से कम मेट्रोज की महंगाई की।
हाँ, मेट्रो और छोटे शहरों के भी ये सबसे जिद्दी हिस्सा, और रिजर्व बैंक इसी से जूझता, इसी दरवाजे पर बार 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 चोट करने की कोशिश करता, और यहाँ से रिजर्व बैंक को लगभग पिछले एक डेढ़ साल में निराशा लग रही है।
निराशा हाथ लगी है,
उसकी वजह यह कि पेट्रोल डीजल की कीमतों में तो मान लीजिए सरकार अगर अपना टैक्स का हिट ले ले तो थोड़ी बहुत कीमतें कम की जा सकती हैं। इंपोर्ट ड्यूटी कम कर दीजिए, थोड़ी सप्लाई बढ़ा दीजिए, अनाज का आयात कर लीजिए, खाद्य तेल का आयात कर लीजिए, थोड़े समय में दो तीन महीनों में, चार महीनों में कीमतें अगर कम नहीं होंगी तो बढ़ेंगी नहीं, क्योंकि भारत में महंगाई जैसा हम बार बार एक बार बढ़ने के बाद कम तो नहीं होती, लेकिन बढ़ोतरी जरूर रुक सकती।
बढ़ोतरी
जैसे हमने क्या देखा, स्टील के ऊपर एक्सपोर्ट ड्यूटी लगाई गई, एक्सपोर्ट रोका गया, तो स्टील की कीमतें बढ़ना बंद हो गई, वहीं अपनी जगह स्थिर हो गई।
बढ़ना बंद
उसकी वजह से जो जिन चीज़ों की कीमतें बढ़ी वो कम नहीं हुई। यही चीज़ हम खाद्य तेल की स्थिति में देख रहे हैं कि खाद्य तेल में जैसे इंडोनेशिया से और मलेशिया से पाम ऑयल की आपूर्ति थोड़ी बेहतर हुई और कीमतों में बढ़ोतरी रुक गई, पर आगे नहीं हुई। आ, सबसे जो जिद्दी हिस्सा है महंगाई का वो कोर इन्फ्लेशन है। कोर इन्फ्लेशन यानी जिसमें खाद्य और ईंधन रहित महंगाई है, जिसे हम मौसमी या दूसरे तरीके से प्रभावित रूप से मानते हैं। यहाँ एक दिलचस्प बात है जो भारत के हमारे हम सब लोगों को समझना ज़रूरी है कि ये महंगाई हमारी आपकी बास्केट में, हमारी आपकी जेब में खाद्य महंगाई से ज़्यादा बड़ा हिस्सा रखती है।
ज़्यादा बढ़ेगा
यदि हम आप और सौ रुपये हर महीने खर्च करते हैं ओवरऑल खुदरा चीज़ों के ऊपर, जिसमें सर्विसेज हैं, जिसमें जिसमें पढ़ाई है, जिसमें तेल है, जिसमें आपका कन्वेंस है, जिसमें फूड है, जिसमें दवा है, तो उसमें खाने पीने की चीज़ों पर आप छियालीस पैसे खर्च करते हैं और सैंतालीस पैसे का हिस्सा आपका, सैंतालीस परसेंट का हिस्सा कोर इन्फ्लेशन के बीच में आता है और ये खाद्य महंगाई से ज़्यादा बड़ा हिस्सा है।
कोर महंगाई का
अब यहाँ सबसे बड़ा दबाव हमें बनता हुआ दिख रहा है, जिसे देखने के लिए हमें थोक महंगाई की तरफ जाना होगा, क्योंकि कोर इन्फ्लेशन सीधे सीधे होल प्राइसेस, होलसेल प्राइसेस से कनेक्ट करती है।
चलना
खुदरा महंगाई होलसेल प्राइसेस से इसलिए बहुत ज़्यादा कनेक्ट नहीं करती क्योंकि उसका रीजनल बाजार है। आपको गेहूं की कीमत देश के उत्तरी और पूर्वी इलाकों में दूसरी मिलेगी, दक्षिणी इलाकों में अलग मिलेगी, सब्जियों की कीमत आपको अलग अलग दिखाई देगी। फ्यूल के प्राइसेस चूंकि कंट्रोल्ड प्राइसेस हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव पूरे देश में, तो एक जैसी कीमतें कीमतें हैं, उसमें टैक्सेशन का स्ट्रक्चर ज़्यादा।
पूरे देश में एकदम
ये ऐसी ऐसी महंगाई है कोर महंगाई, जहां कमोडिटी की प्राइसेस और थोक या जो जो आउटपुट करने वाले लोग हैं उनकी कीमतों का असर थोक महंगाई पर आ, से यहाँ दिखाई देता है। पूरे 2022 के वित्त वर्ष के दौरान शुभम थोक महंगाई तेरह फीसदी के करीब रही, डबल डिजिट में, और अब ये पंद्रह परसेंट से ऊपर है। खुदरा महंगाई इसकी ठीक आधी सात फीसदी के आसपास, साढ़े सात फीसदी के आसपास है।
चल रही है,
यानी कि अगर थोक महंगाई का 20 परसेंट या 25 परसेंट हिस्सा भी खुदरा महंगाई में जोड़ दिया जाए तो भारत की खुदरा महंगाई तो अभी शुरू हुई है, शुरू हुई अभी तो इसके आगे ये दो या तीन परसेंट और आगे जाएगी।
शुरू हुई बिल्कुल
फिर हम यहाँ बात कहते हैं, दोहराते हैं, इसलिए रिजर्व बैंक को को आ, ये ड्रास्टिक स्टेप लेना पड़ा कि उसे भारत की अर्थव्यवस्था की रिकवरी को कुर्बान करना पड़ा, स्टैगफ्लेशन का रिस्क आबैल मुझे मार करना पड़ा, स्टैगफ्लेशन को आमंत्रित करना पड़ा, ये जरूरी। अब इसमें भी अगर थोक महंगाई के भीतर हम उतरे तो हमें दिखाई देगा कि जो नॉन फूड प्रोडक्ट्स की या नॉन फूड फूड कमोडिटीज़ की महंगाई है वो तो सोलह परसेंट है, यानी जो ओवरऑल थोक महंगाई की दर है उससे ज़्यादा सोलह परसेंट की की महंगाई है। थोक कीमतें आने वाले समय में खुदरा कीमतों को लगातार बढ़ाती रहेंगी क्योंकि पास ऑन स्लोली स्लोली होता है, धीमे धीमे पास ऑन होना शुरू होगा। धातुओं की कीमतें जो बढ़ी हैं, कच्चे तेल की कीमत जो बढ़ी है, उसका पूरा रिफ्लेक्शन अभी थोक कीमतों में नहीं दिखाई दिया है।
क्रिसिल ने एक रिसर्च की खुदरा कीमतों और थोक कीमतों के अध्ययन को समझने के लिए, जहां से हम आपको फिर दूसरा महत्वपूर्ण सूत्र देते हैं। जैसे हमने आपको ये बताया कि खाद्य महंगाई में जो लागत बढ़ी है उसके कारण आने वाले समय में और महंगा होगा खाना पीना। दूसरी तरफ कंपनियों के के नतीजों के नज़रिए से हम देखें कि क्यों आपको जो सामान बाजार में मिल रहा है इसकी कीमतें आने वाले समय में और ज़्यादा बढ़ेंगी और रिजर्व बैंक को ये संभावना कैसे दिखाई दी।
बढ़ सकती
करीब तैंतालीस उद्योगों में 800 बड़ी और और मिड साइज कंपनियों पर रिसर्च किया क्रिसिल ने, और उसने ये बताया कि कच्चे माल की महंगाई भर से केवल उनके मार्जिन में दो परसेंट की कमी आएगी, कंपनियों के एवरेज मार्जिन दो परसेंट गिरेंगे।
एक से दो परसेंट घट जाएंगे
ये बड़ी वजह थी कि कंपनियों ने डिमांड ना होने के कारण, मांग ना होने के बाद भी कीमतों में बढ़ोतरी की।
बढ़ोतरी की,
बाइक नहीं बिक रही लेकिन बाइक की कीमत बढ़ गई। इसलिए हमने देखा स्टील का, का प्लास्टिक का, कॉपर का इस्तेमाल होने वाली जितनी चीज़ें थी, क्योंकि कंपनियों के मार्जिन गिर रहे थे। यह माना जा रहा है कि कच्चे माल की महंगाई बने रहने के कारण और रुपए की कमजोरी के कारण, क्योंकि भारत में बहुत सारी सारे सर्विसेज और केमिकल्स इंपोर्ट होते हैं, उनके कारण कच्चे माल की महंगा और इन दोनों को मिलाकर आने वाले समय में कीमतें और बढ़ेंगी, यानी कोर इन्फ्लेशन पर दबाव आने वाले समय में और ज़्यादा रहेगा।
और बढ़ेगा।
इसमें एक और बड़ा कंपोनेंट है जो हमारे हम जिसकी महंगाई पर हम कम चर्चा करते हैं, मैं हमेशा तेल और खाने पीने की चीज़ों और कमोडिटीज़ की महंगाई पर चर्चा करते हैं, सर्विसेज की इन्फ्लेशन बहुत बड़ी, और वो वो ऐसा अंधेरा कोना है जिसमें आग लगी हुई है, है कई काफ़ी समय से, जिसे हम आमतौर पर कैप्चर नहीं करते हैं। सर्विसेज की महंगाई सबसे देर से आती है, खुदरा महंगाई का असर थोक महंगाई पर दिखता है, पर सेवाएं जो हम इस्तेमाल कर रहे हैं जैसे कि एजुकेशन है, हेल्थ है, एंटरटेनमेंट है, मेडिकल सर्विसेज हैं, गाड़ी की रिपेयर है, टेलीफोन है, ये सारी जो सर्विसेज इस्तेमाल कर रहे हैं इन पे असर और देर से आता है। और यहाँ खुदरा मूल्य सूचकांक में स्वास्थ्य और शिक्षा की महंगाई 16 महीने से छह फीसदी से ऊपर है, 16 महीने से, पिछले 16 महीने से आरबीआई के उससे भी ऊपर चल रही है, छह फीसदी से ऊपर है।
मतलब जो आरबीआई का ऊपरी स्तर है उससे ऊपर
और अब खुद आरबीआई के आंकड़े अंदर से देखें तो माना जा, मान, वो मान रहा है कि स्ट्रक्चरल हो गई है, यानी ये ढांचागत स्थायी हो गई। अब यहां से नीचे डॉक्टर ने अपने पर्चा पर, पर्चे की अगर कीमत बढ़ा दी तो वापस नहीं आएगी, स्कूल में अगर फीस बढ़ गई है तो वो वो कम नहीं होगी, या या आपकी कार की रिपेयर की कॉस्ट बढ़ गई है तो वो कम नहीं होगी।
स्थायी हो गई है तो कम नहीं होगी,
ये स्ट्रक्चरल महंगाई है और ये महंगाई काफ़ी जिद्दी है और यहाँ से इसमें कमी की संभावना नहीं दिखाना। लेकिन एक चीज़ और ध्यान देना जरूरी है कि सर्विसेज और गुड्स की महंगाई की महंगाई में भी एक परसेंट का अंतर है, यानी सर्विसेज की इन्फ्लेशन गुड्स की इन्फ्लेशन से अभी एक फीसदी कम है।
कम
यानी अगर गुड्स की इन्फ्लेशन या सामानों की, की महंगाई की रोशनी में देखें तो अभी एक परसेंट की बढ़ोतरी हमें महंगाई में यहाँ भी दिखाई देगा। रिजर्व बैंक को यह पता है कि जब तक ये तीन चक्र नहीं टूटेंगे, तीन दुष्चक्र नहीं टूटेंगे, खाद्य महंगाई 21 परसेंट की लागत में बढ़ोतरी, महंगाई दर आठ फीसदी, ईंधन की कीमत में पूरी तरह से बढ़ोतरी पासान नहीं होना, कब तक एब्जॉर्ब किया जाना इस पर निर्भर करेगा, और कोर इन्फ्लेशन में स्ट्रक्चरल ढांचागत बढ़ोतरी सर्विसेज और कोर इन्फ्लेशन में जब तक ये नहीं टूटेंगे इन्फ्लेशन या महंगाई कम नहीं होगी और ना ही रिजर्व बैंक अपना महंगाई का टारगेट कम कर पाएगा।
कम करेंगे
इसलिए रिजर्व बैंक गवर्नर को ब्याज दरों में बढ़ोतरी करनी पड़ी और करनी पड़ती रहेगी आने वाले समय तक।
रहेगी। सर याद है मुझे Economicom शायद चार या पांच Economicom पहले हमने आयातित महंगाई की बात की थी कि हम महंगाई को कैसे आयात कर रहे हैं। आप लोगों ने अब तक तीन चश्मों से तीन महंगाई देख ली, खाद्य देख ली, ईंधन देख लिया और कोर इन्फ्लेशन की बात हो गई। अब बात करते हैं आयातित महंगाई, सर वहां क्या स्थिति है, वहां बंदरगाहों पे कैसे महंगाई का स्वागत हो रहा है?
हाँ, भारत के सारे बंदरगाहों पर और हवाई अड्डों पर, कार्गो टर्मिनल्स पर महंगाई का स्वागत हो रहा है। महंगाई आ रही है और महंगाई हम इंपोर्ट कर रहे हैं। महंगाई, इंपोर्टेड महंगाई उत्पादन की लागत बढ़ाती, कच्चे माल की लागत बढ़ाती और जिसका असर हमें हमारी ज़रूरी चीज़ों की कीमतों में दिखाई देता है। इसे नापा कैसे जाता है? इसे नापने के लिए इंपोर्ट यूनिट वैल्यू इंडेक्स का इस्तेमाल होता है। यानी जो प्रोडक्शन हम कर रहे हैं उसमें इंपोर्टेड यूनिट्स कितनी है। मान लीजिए अगर कोई एक कंपनी कार बना रही है तो उस कार में कितना कंटेंट इंपोर्टेड इंपोर्टेड है, इसके लिए इंपोर्ट यूनिट वैल्यू इंडेक्स का इस्तेमाल होता है, जिससे हम ये नाप पाते हैं कि किसी भी देश की, किसी भी उद्योग की, किसी भी बाजार की महंगाई में इंपोर्टेड महंगाई का हिस्सा क्या है।
आयात किया जाए,
पूरे वित्त वर्ष 2022 के दौरान भारत की इंपोर्टेड महंगाई डबल डिजिट में रही और ये सीधे थोक महंगाई को प्रभावित करती है। अप्रैल से, क्रिसिल का नंबर ये बताता कि अप्रैल से जनवरी के बीच ये इंपोर्टेड महंगाई 27% हो गई।
बढ़ गई,
यानी जो चीज़ें हमारे भारत के उत्पादन में इंपोर्ट होकर आती हैं उनकी महंग, की महंगाई डबल डिजिट से बढ़कर डबल डिजिट में थी, 27% हो गई। और इसलिए थोक महंगाई 15% के आसपास है, क्योंकि इंपोर्टेड इन्फ्लेशन का हिस्सा इसमें सबसे बड़ा है। एक चीज़ यहाँ से तीसरा महत्वपूर्ण सूत्र, हमने दो आपको खाद्य महंगाई के बारे में, कोर महंगाई के बारे में और ईंधन की महंगाई के बारे में दिए। भारत की थोक महंगाई में इंपोर्टेड इन्फ्लेशन का हिस्सा इकसठ फीसदी हो गया है। यानी अगर भारत की महंगाई सौ रुपये बढ़ती है तो उसमें से इकसठ परसेंट महंगाई, इकसठ रुपए की महंगाई हम बंदरगाहों पर मंगा रहे हैं, इंपोर्ट कर रहे हैं।
आयात से प्रभावित होती है,
कोविड से पहले थोक मूल्य सूचकांक में इंपोर्टेड महंगाई का हिस्सा केवल अट्ठाईस दशमलव तीन परसेंट था, यानी ऑलमोस्ट आप मान के चलो तो दोगुनी हो चुकी है, इंपोर्टेड इन्फ्लेशन दोगुनी हो चुकी है।
हो गई
भारत की मैक्सिमम इंपोर्टेड इन्फ्लेशन कच्चे तेल, खाद्य तेल और धातुओं से आ रही है। भारत के इंपोर्ट में 60% हिस्सा खाड़ी देशों का है, चाइना का है, आसियान देशों का है, यूरोपीय समुदाय का है और अमेरिका का है। ये प्रमुख ज्योग्राफीज हैं या भूगोल हैं जहां से भारत को सबसे ज़्यादा इंपोर्ट आता है। इनमें सबसे बड़ा हिस्सा खाड़ी देशों का है। कच्चा तेल को मिला लें तो सबसे बड़ा हिस्सा, जहां से करीब करीब अट्ठारह फीसदी से उन्नीस परसेंट इंडिया का इंपोर्ट यहां से होता है।
कच्चा तेल
यहाँ 2021 के साल में कैलेंडर वर्ष का आंकड़ा हमारे पास मौजूद है, पिछले साल निर्यात की जो एक्सपोर्ट इन्फ्लेशन है वो करीब 33 से से 34 परसेंट के बीच बढ़ी है। यानी इन देशों से जो एक्सपोर्ट इन्फ्लेशन है, हमारे लिए तो इंपोर्ट है पर इनके लिए एक्सपोर्ट इन्फ्लेशन है वो 33 से 34 फीसदी के बीच बढ़ी है। बाकी अन्य जो बाजार हमने आपको बताया जिसमें आसियान है, चाइना है, अमेरिका है, यूरोप है, यहाँ एक्सपोर्ट इन्फ्लेशन में 14 से 10 फीसदी की तक की बढ़ोतरी हुई है।
दस फीसद तक की
यानी यहाँ भी यही बात है कि हमारी जेब पर जो असर करने वाली इंपोर्टेड महंगाई है उसका भी पूरा असर हमें थोक मूल्य सूचकांक में दिखाई नहीं दिया है।
मिला नहीं,
और अगर आप ये सार ये जिस तरह से, से रुपए की कमजोरी के नए नए आकलन आ रहे हैं 80 और इक्यासी और बयासी रुपए के, इसे देख देख ले तो ये दिखाई देता है कि कपास और कच्चे तेल को छोड़कर, शुभम, कॉटन और कच्चे तेल को छोड़कर और किसी भी ग्लोबल कमोडिटी की महंगाई अभी पूरी तरह पासानी नहीं हुई है सिस्टम में।
नहीं हुई है, बिल्कुल
केवल आप कपास और कच्चे तेल की कीमतों को देखो तो आपको लगेगा कि वही कीमतें भारतीय बाजार में आपको दिख रही हैं कच्चे माल के तौर पर या ईंधन के तौर पर जो अंतर्राष्ट्रीय बाजार में है। गेहूं, पाम ऑयल, ऐसी चीज़ों की जो घरेलू थोक कीमतें हैं वो इन इंपोर्टेड इन्फ्लेशन और रुपए के के डिवैल्यूएशन या रुपए की कमजोरी की तुलना में काफ़ी कम है। कोयला और यूरिया की महंगाई भी आई नहीं है क्योंकि यूरिया की महंगाई सरकार ने एब्जॉर्ब कर ली है, कोयले की महंगाई अभी बिजली दरों में जुड़कर हमारे सामने आने वाली है।
आई नहीं है,
तो जब महंगा कोयला आना शुरू होगा, क्योंकि जहाँ जो भारत के प्रमुख कोयला निर्यातक भारत के देश हैं वहाँ सब जगह कोयले की कीमतें बढ़ी हुई हैं, तो भारत को आ, आ, में बिजली दरें बढ़ेंगी। जो थोड़ी बहुत राहत भारत की कोयला कंपनियों को मिल सकती है वो रूस से सस्ते कोयले आयात को लेकर दिखाई देती है।
दिखाई देती। सर अब महंगाई क्योंकि इतनी जिद्दी हो चुकी है और बड़ी बात यह है कि जितनी हो नहीं चुकी उससे होने वाले बहुत सारे ऐसे फैक्टर्स हैं कि आने वाले दिनों में भी महंगाई बढ़ेगी, तो निश्चित तौर पर ये खपत को खाएगी। जीडीपी में सबसे बड़ी हिस्सेदारी जो है वो खपत की है, साठ परसेंट के आसपास। तो क्या बात यहाँ से निकलेगी लेकिन स्टैगफ्लेशन तक जा सकती है?
हाँ, यहाँ वो कहते हैं ना कि डर से ज़्यादा डर का नाम बुरा होता है, और महंगाई के बारे में बाजार कहता है कि महंगाई से ज़्यादा महंगाई आने की संभावना बुरी होती है। और दुनिया भर के सारे केंद्रीय बैंकर, चाहे वो रिजर्व बैंक हो, वो सारे लोग महंगाई के एक्सपेक्टेशंस को नापते हैं, क्योंकि महंगाई का एक्सपेक्टेशन समझना एक किस्म का बाजार का मनोविज्ञान है। अगर लोगों के दिमाग में यह है कि महंगाई बढ़ती रहेगी तो महंगाई कम नहीं हो सकती, क्योंकि उस एक्सपेक्टेशंस को, को समझना बहुत ज़रूरी होता है। इसलिए रिजर्व बैंक भी महंगाई की संभावना एक्सपेक्टेशन नापता है, दुनिया भर के सारे बैंकर आ, मानते हैं। और अगर इसके आंकड़े हम करीब से उतर के देखें तो ज़्यादातर स्टेक होल्डर्स, उन स्टेक होल्डर्स में हम और आप जैसे कंज्यूमर हैं, उन स्टेक होल्डर्स में छोटी बड़ी कंपनियों जैसे प्रोड्यूसर्स हैं, उन स्टेक होल्डर्स में ट्रेडर, डिस्ट्रीब्यूटर, सीएनएफ एजेंट हैं, उन एक्सपोर्ट उन स्टेक होल्डर्स में इंपोर्टर्स हैं, और उन स्टेक होल्डर्स में दुनिया में बैठे हुए एक्सपोर्टर हैं जो भारत को निर्यात कर रहे हैं। ये सारे मान रहे हैं कि महंगाई भारत में कम नहीं होगी और इसके आकलन आप वर्ल्ड बैंक, नोमुरा, आईएमएफ, इनके सबके भारत से जुड़े हुए आकलनों में उन सब की साझा ध्वनि या प्रतिध्वनि सुन सकते हैं कि भारत की महंगाई को लेकर ऐसे आकलन क्यों आ रहे हैं। क्योंकि अगर महंगाई बढ़ने की संभावना लोगों के दिमाग में बनी हुई है, सारे स्टेक होल्डर्स के, के दिमाग में बनी हुई है, तो फिर कुछ भी कर लिया जाए ये पूरा तंत्र दामों को कम होने नहीं देता है।
नहीं
सरकारी तंत्र को संभावना है, अब महंगाई की संभावना का एक सूचकांक होता है इन, इन जिसको इन्फ्लेशन एक्सपेक्टेशन इंडेक्स कहते हैं, जो रिजर्व बैंक नापता है, और यहाँ एक अनोखी चीज दिखाई देती है। ये आज की चर्चा का, का पांचवा और सबसे महत्वपूर्ण तथ्य जो हमारे लिए समझना जरूरी है। सरकारी तंत्र का यह मानना है कि बहुत कुछ खींचतान कर लिया जाए तब भी इस साल के अंत तक सात फीसदी के आसपास हम महंगाई को रोक लेंगे, बल्कि लास्ट क्वार्टर में आरबीआई ने काफ़ी उत्साहजनक और एम्बिशियस लक्ष्य रखा है कि सात से नीचे आ जाएगी और छः परसेंट के रेंज में आ जाएगी।
महंगाई रहेगी, नीचे आ जाएगी,
लेकिन कंज्यूमर एक्सपेक्टेशन इंडेक्स से बता रहा है कि महंगाई इस साल ग्यारह फीसदी रहेगी, यानी जो उपभोक्ताओं की अपेक्षा है वो सरकार की अपेक्षा की लगभग दोगुनी है। जब सरकार कह रही है कि महंगाई घटकर छह फीसदी रहेगी तो उपभोक्ता मान रहे हैं कि महंगाई ग्यारह फीसदी है।
दो गुनी
और इसलिए महंगाई मौसम की तरह है, तापमान कुछ दिखता है, महसूस कुछ होता है जो हम जिस परिस्थिति में मौजूद होते हैं।
महसूस कुछ होता है,
ताजा और जो और आंकड़े हमारे पास उपलब्ध हैं, क्यों लोगों को ऐसा लग रहा है, क्यों इन्फ्लेशन इंडेक्स लोगों की महंगाई को लेकर संभावना सरकार की संभावना से बिल्कुल अलग क्यों है? क्या सरकार महंगाई को लेकर कंजर्वेटिव है, उसकी वास्तविकता स्वीकार नहीं करना चाहती? रोज लोग खुलकर जो महसूस कर रहे हैं उसे सच ढंग से बता रहे हैं, ये कहना मुश्किल है क्योंकि सरकारों के आंकड़े हमेशा कंजर्वेटिव होते हैं इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन को लेकर। लेकिन अगर आप महंगाई के आंकड़े के भीतर जाएं और अलग अलग अध्ययनों को समझने की कोशिश करें तो फलों और सब्जियों को छोड़कर ज़्यादातर उत्पादों में और सेवाओं में महंगाई स्ट्रक्चरल हो चुकी है, ढांचागत हो चुकी है, जिसे हमने विस्तार से समझने की कोशिश की है।
जिद्दी हो गई,
दो हज़ार ग्यारह बारह में एनएसएसओ ने जो कंज्यूमर एक्सपेंडिचर सर्वे किया था उसने ये बताया था, जिस पर हम एक बार विस्तार से चर्चा कर चुके हैं, कि खपत के आधार पर, खपत के स्वभाव के आधार पर खाद्य और ईंधन की महंगाई शहरी और ग्रामीण उपभोक्ताओं में जो सबसे निचले और मध्यम लेवल के, के लोग हैं उन्हें सबसे ज़्यादा प्रभावित करती है, जबकि जो कोर इन्फ्लेशन है वो मिडिल लेवल के लोगों को सबसे ज़्यादा प्रभावित करती है, जहां से आपकी डिमांड आती है।
उन्हें सबसे ज़्यादा प्रभावित होता
महंगाई से कारोबारों को बहुत फर्क नहीं पड़ता। लोग मजाक में कहते हैं बाजार में कि महंगाई बिजनेस के लिए तो एक किस्म की इकोनॉमिक फीस है ये जो वो चुकाते हैं, क्योंकि उनको ये तय करना होता है, केवल ये तय करना होता है कि उनके कारोबार से उनकी इनकम और उनके एसेट पर रिटर्न इतना ज़्यादा रहे कि वो ये फीस आसानी से चुकाते दे सकें।
ठीक है, दे सकें।
कि अगर मान लीजिए महंगाई की दर दस फीसदी है तो उनका उनकी एसेट और उनके कारोबार पर रिटर्न बारह या पंद्रह परसेंट हो, जिससे कि वे फीस इकोनॉमी को चुका सकें, बाकी उनके पास है।
बारह परसेंट हो,
लेकिन भारत आ, में जहाँ पे बहुत सारी चीज़ों की कमी है, हम आ, हम सरप्लस इकोनॉमी नहीं है, किसी भी परिस्थिति में इकोनॉमी नहीं है, वहाँ महंगाई के सहारे कमाई के बहुत सारे सारे मौके होते हैं। तो हमें ये समझना होगा कि शुभम कि इस समय रिजर्व बैंक ने बड़ा जोखिम बहुत बड़ा जोखिम लिया है और ये जोखिम भारत की अर्थव्यवस्था और भारत के आर्थिक विकास दर दर के लिए बहुत महंगा पड़ेगा। किसी भी देश के केंद्रीय बैंकर के लिए, खासतौर से ऐसे देश के केंद्रीय बैंकर के लिए, भारत जैसे देश के केंद्रीय बैंकर के लिए जहां अर्थव्यवस्था मंदी से उबरने की कोशिश कर रही है और उसके उसके पैरों के सामने बड़ा सा पत्थर डाल दिया जाए ब्याज दरें बढ़ने का, कॉस्ट ऑफ क्रेडिट बढ़ाने का, फिर सरकार को यह कहना पड़े आसान नहीं था। तो यहाँ बड़ा जोखिम है और इसलिए स्टैगफ्लेशन का खतरा दिखाई दे रहा है। इसलिए माना जा रहा है कि महंगाई भारतीय अर्थव्यवस्था को स्टैगफ्लेशन की की सुरंग में धंसा सकती है, ले जा सकती है। मंदी भले ही ना आए, अमेरिका में भी स्टैगफ्लेशन का रिस्क बनने लगा है, दिखाई दिखाई देने लगा है।
बनने लगा है,
अगर अमेरिका छोटी मंदी में फंसेगा तो भारत के लिए भी ऐसी परिस्थितियों में जहां महंगाई बढ़ने की संभावनाएं दिखाई दे रही, स्टैगफ्लेशन का खतरा कम नहीं है। यहाँ उम्मीद क्या है करने की, सरकार को क्या करने की जरूरत है? ये तभी रुक सकता है जब सरकार प्रोएक्टिवली आगे आकर अपना खर्च कम करे और टैक्स घटाना शुरू करे।
क्या कहते हैं
क्योंकि हम इस पर विस्तार से हम आपको रेफर करेंगे कि आप Economicom का एक एपिसोड देखें जिसमें हमने केवल खाद्य महंगाई और ऊर्जा महंगाई और उसके टैक्स टैक्स के रिश्ते पर विस्तार से बात की थी। वहीं अगर टैक्सेस कम कर दिए जाएं तो शायद महंगाई को कम किया जा सकता है। तो सरकारों के हाथ में बाजी है, रिजर्व बैंक ने अपनी तरफ से हाथ खड़े कर दिए हैं। यदि सरकारें टैक्स कम करती हैं, जीएसटी के का रिव्यू होने जा रहा है जिसमें वस्तुतः टैक्स बढ़ाने की बात चल रही चल रही है, अगर वो नहीं कम करती हैं, तो अगर सरकारें प्रोग्रेसिवली हमारी खपत की जरूरी चीज़ों पर टैक्स कम नहीं करती हैं तो इस महंगाई से जल्दी राहत हमें नहीं मिलेगी, क्योंकि सारे फैक्टर्स इस तरह से बने हुए हैं कि ये, ये महंगाई शायद भारत के हाल फिलहाल के दशकों की सबसे ज़िद्दी महंगाई साबित होगी।
बिल्कुल, महंगाई भले पुरानी हो लेकिन आज के अर्थात ने महंगाई को देखने का एक नया नज़रिया, एक नई दृष्टि दे दी, जो ये बताती है कि महंगाई के आप अलग अलग कमरे में देखिए हाल क्या है, और जो हाल है इससे ज़्यादा और ख़राब होगा क्योंकि इसके पीछे जो जहाँ से महंगाई आ रही है वहाँ महंगाई ज़्यादा दिख रही है। जैसे एक छोटा सा एग्जाम्पल कि लागत अगर बढ़ी है कृषि करने की, खेती करने की लागत बढ़ी है, तो सीधी सी बात है आने वाले दिनों में फूड प्रोडक्ट्स के दाम तो बढ़ेंगे। और दूसरा, थोक महंगाई जब पंद्रह फीसद पर है तो वो आने वाले दिनों में खुदरा महंगाई में ट्रांसफ़र होगी ही। तो ये था हमारा आज का अर्थात। अब आगे बढ़ते हैं और अब लेते हैं आपके सवाल। सर, पहला सवाल संजय कुमार जी का है। वो ये जानना चाहते हैं कि रियल एस्टेट बाजार का फ्यूचर क्या है, क्या वो अभी अपने लिए घर खरीदना चाहते हैं, खरीदें या रुकें?
रियल एस्टेट बाजार बाजार में बहुत सारे घटनाक्रम हैं। हमने ब्याज दरें बढ़ोतरी होने से पहले कुछ अच्छी खबरें हैं, कुछ जिनको आप अगर हम इकोनॉमी की भाषा में शुभम कहें तो ग्रीन शूट्स कहते हैं, वो ग्रीन शूट्स हमने देखने देखे थे। कुछ बड़े बाज़ारों में मकानों की मांग निकलनी शुरू हुई थी, हालांकि महंगे मकानों की मांग निकलनी शुरू हुई थी। आ, सरकारों के पास से जो ज़मीन के रजिस्ट्रेशन के आंकड़े आ रहे थे वहाँ रेवेन्यू बढ़ने की संभावना दिखाई दे रही थी, लेकिन अब ब्याज दरों में बढ़ोतरी फिर शुरू हो गई। बिल्डर्स ने इन्वेंट्री बहुत ज़्यादा होने के बाद भी कीमतों में कमी नहीं की है। ये निर्भर करता है कि आप किस स्तर का मकान लेना चाहते हैं, आप अफोर्डेबल हाउसिंग के कैटेगरी में जाना चाहते हैं या महंगे कैटेगरी में जाना चाहते हैं। लेकिन अगर आप लेना चाहते हैं और आपका क्षमता है तो ब्याज दरों में अगली बढ़ोतरी होने से पहले ले लीजिए, अगर आप कर्ज पर लेना चाहते हैं तो।
ले लीजिए।
हाँ, अगर आप कर्ज के अलावा किसी दूसरे माध्यम से, किसी दूसरे जरिए से लेना चाहते हैं तो आप वेट कर सकते हैं, क्योंकि रियल एस्टेट मार्केट में कोई बहुत बड़ी बड़ा चेंज प्राइसिंग लेवल पर आने वाले समय में नहीं आएगा, क्योंकि एक जनरल स्लो डाउन है। और आपको ये बताएंगे कि रियल एस्टेट पर बहुत सारे लोग सवाल पूछते हैं। आप Money9 के यूट्यूब चैनल पर और हमारे आने वाले प्लेटफॉर्म्स को सब्सक्राइब करें। वहाँ एक शो है मकान दुकान, जिसमें हम आपको रियल एस्टेट से जुड़े आपके दिमाग में जितने भी सवाल आ सकते हैं टॉप ऑफ द माइंड में, उनका सबका जवाब सबका जवाब देते हैं, चाहे वो टैक्स से जुड़ा हुआ हो, चाहे वो कर्ज से जुड़ा हुआ हो, यहाँ तक कि मकान को सस्ता बनाने का तरीका क्या है, यहाँ तक की, की चीज़ों पर हम आपको उस स्पेशल शो में बताते हैं, जिसमें रियल एस्टेट बाजार की वो बड़ी सुर्खियाँ भी बताते हैं जो आपको शायद कहीं भी किसी भी जगह देखने को नहीं मिलेंगी।
बिल्कुल, तो संजय जी मकान दुकान जरूर देखिए, अगर आपका रियल एस्टेट में और रुझान है और रुचि है तो वो शो आपके लिए वाकई बहुत अच्छा एक Money9 का शो है। सर अगला सवाल शिल्पी अग्रवाल का है, वो ये जानना चाहती हैं कि भारत से रूस से सस्ता कोयला ले रहा है, सस्ता तेल ले रहा है, यूरोप के भी देश योजना पे काम कर रहे हैं अलग-अलग देशों से, ईरान से और मिडिल ईस्ट से चीज़ें लेने की। क्या डॉलर के अलावा दो देशों के बीच व्यापार का रास्ता किसी और करेंसी में खुल सकता है? भारत और रूस के संदर्भ में ये जानना चाहती हैं।
अभी तो डॉलर खुला हुआ है क्योंकि एनर्जी के एक्सपोर्ट्स पर रूस से एनर्जी के एनर्जी की डील्स डॉलर में हो रही हैं, लेकिन अभी हाल में कोयले के संदर्भ में हमको पता चला कि सिंगापुर, साइप्रस और यूरोप की में जो रशिया की कोयला कंपनियां हैं, जिन उनके जो एजेंट हैं वो दिरहम में भी कुछ सौदे कर रहे हैं। इस बात का संकेत हमें मिला।
ओके,
यूरो में तो सौदे हो ही रहे हैं, डॉलर और यूरो तो उपलब्ध है, लेकिन कुछ जगह शायद रुपी में भी ट्रेड हो रहा, लेकिन उतना बड़ा नहीं है। अभी तो फिलहाल एनर्जी इम्पोर्ट के लिए डॉलर में पेमेंट करने का कोई मुद्दा नहीं, और खासतौर से भारत की प्राइवेट रिफाइनरीज तो डॉलर में ही खरीद रही हैं।
डॉलर में ही खरीदें, बिल्कुल। तो डॉलर का विकल्प तो नहीं है, लेकिन हाँ छोटी मोटी करेंसी थोड़े बहुत व्यापार समझ सौदे करवा रहे हैं। सर अगली इनकम की बात, इनकम में इस हफ्ते का क्या नुस्खा है?
शुभम, ये बहुत बहुत दिलचस्प मौका है, बहुत दिलचस्प समय है और बहुत अंतर्विरोधों से भरा हुआ भी है। काफ़ी पैराडॉक्सेस हैं इनकम को लेकर। एक तरफ आपके एक महंगाई खड़ी हुई है, जो आपकी बढ़ी हुई इनकम, जो भी इनकम बढ़ी होगी दो एक दो साल में, जो शायद अधिकांश लोगों को की तो नहीं बढ़ी, उसे कम कर रही है। दूसरी तरफ जो आखिरी लास्ट पोस्ट स्टैंडिंग थी अच्छे रिटर्न की शेयर बाजार, वो भी गिर रहा है। अब यहाँ ये समय है जब हम अपने पोर्टफोलियो को नए सिरे से से देखना शुरू करें, चाहे आपका म्यूचुअल फंड पोर्टफोलियो, चाहे आपका स्टॉक पोर्टफोलियो। तो मैं बात करता हूं चलिए स्टॉक पोर्टफोलियो की। अगर आप शेयर बाजार में निवेश करने में इच्छुक हैं एक बार दोबारा बैठिए, जानने की कोशिश करिए कि हाई क्वालिटी स्टॉक्स किस कीमत पर मिल रहे हैं। साल भर दो साल के लिए निवेश करके आप आगे जा सकते हैं। म्यूचुअल फंड में अगर आपको लगता है कि आपके पास सरप्लस है तो आप टॉपअप करा सकते हैं। तुरंत अभी अगर आप म्यूचुअल फंड में निवेश बढ़ा बढ़ाएंगे और आने वाले समय में जब मार्केट रिकवरी पर आएगा तो उसका आपको बेहतर रिटर्न मिलेगा। और तीसरा और महत्वपूर्ण हिस्सा ये है कि डेट के या कर्ज के, कर्ज इंस्ट्रूमेंट के अच्छे दिन फिलहाल शुरू हो चुके हैं, चाहे वो फिक्स्ड डिपॉजिट हो, चाहे वो आरबीआई का बॉन्ड हो, या इवन प्राइवेट कंपनीज के भी जो मीडियम टर्म से लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के अच्छे रेटेड, क्वालिटी रेटेड बॉन्ड्स हैं वहाँ पे। तो अब आप ये सोचिए कि अगर आपका पूरा पोर्टफोलियो इक्विटी लोडेड था तो उससे थोड़ा सा बाहर निकलिए, अपने अपने पोर्टफोलियो में थोड़ा सा बढ़ते इंटरेस्ट रेट का फ़ायदा लेने के लिए उन चीज़ों को भी शामिल करिए जिनके ज़रिए आप महंगाई को हरा सकते हैं।
डेट पे। बिल्कुल, तो आज का नुस्खा ये है कि अपने पोर्टफोलियो की मरम्मत कीजिए, जहां-जहां से अगर उसमें लीकेजेस हैं तो उनको ठीक कीजिए। इक्विटीज़ में जाना चाहते हैं तो अच्छे शेयर सस्ते में मिल रहे हैं, वित्तीय सलाहकार से सलाह लीजिए, उनको पकड़िए। पैसा है सिप करते हैं, म्यूचुअल फंड पे भरोसा है, म्यूचुअल फंड सही लगता है तो वहाँ टॉपअप कराइए। सर गोल्ड पे कुछ नहीं बताया आपने।
हाँ, और गोल्ड अभी साइडवेज मूव कर रहा है। गोल्ड में को लेकर काफ़ी असमंजस बना हुआ। आमतौर पर महंगाई में शुभम गोल्ड काफ़ी चमकता है, लेकिन अभी फिलहाल जब तक डॉलर की मजबूती है तब तक गोल्ड में बड़ी बढ़ोतरी के संकेत नहीं दिखाई देते, लेकिन गोल्ड में कमजोरी की संभावना भी नहीं है, कोई बड़ी बड़े करेक्शन की गुंजाइश भी नहीं दिखती, तो गोल्ड पोर्टफोलियो में रखा जा सकता है। एक महत्वपूर्ण बात समझना और ज़रूरी है कि पोर्टफोलियो का अर्थ केवल रिटर्न ही नहीं लेना होता। पोर्टफोलियो का मतलब ये होता है कि आप अपने डेट को रिस्ट्रक्चर करिए, ये मौका है जब अपने कर्ज को कम करने की कोशिश करिए, अपने पूरे फिनेंशियल बजटिंग को थोड़ा लीन करिए, क्योंकि महंगाई के असर के, महंगाई और रिटर्न में कमी दोनों एक साथ आ रही हैं। तो एक बार बैठकर पूरा खर्च, पूरा बजट नए सिरे से बनाइए ताकि आप, और अब ये मान के चलिए कि अगले एक या डेढ़ साल तक आपको डेट इंस्ट्रूमेंट के अलावा बहुत बड़े रिटर्न की उम्मीद शायद किसी इंस्ट्रूमेंट से नहीं होगी।
नहीं करेंगे।
और डेट इंस्ट्रूमेंट या कर्ज या एफडी या, या जो रिटेल, रिटेल डायरेक्ट या सरकार के बॉन्ड हैं, वो भी महंगाई के आसपास ही खड़े होंगे। महंगाई के तुलना में वो वैसा रिटर्न नहीं देंगे जैसा कि स्टॉक मार्केट ने 12-15 परसेंट, अठारह परसेंट का या महंगाई से दोगुना रिटर्न दिया था। तो कम रिटर्न के माहौल में रहना सीखिए, उस कम रिटर्न के माहौल में रहने की आदत डालिए और इस समय ज़्यादा चतुरता के साथ अपने पोर्टफोलियो बनाने की ज़रूरत होती है।
बिल्कुल बिल्कुल, तो इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो को रिस्ट्रक्चर करने का, दोबारा से रीबैलेंस करने का सबसे उपयुक्त समय है। आज का नुस्खा ये रहा। सर चलते चलते बस किस्सों के सिक्के से और पर्दा हटाइए।
इस बार किस्सों का सिक्का हम आपको एक बिल्कुल ताज़ा घटना से जोड़कर बताएंगे। सेंट पीटर्सबर्ग से एक कंटेनर आया है, अस्त्राखान होते हुए, अंजाली और ईरान को क्रॉस करते हुए बंदर अब्बास से भारत के में मुंबई को। और ये माना गया है कि ये आ, सबसे छोटा रास्ता है जो भारत और रूस के बीच ट्रेड को लेकर, या अगर आप माने तो बाल्टिक और हिंद महासागर के बीच ट्रेड का सबसे छोटा रास्ता खोला गया है। और ये कहा गया कि ये नया रास्ता है, लेकिन ये नया रास्ता नहीं है। इस बार किस्सों के सिक्के में आपको बताएंगे कि इस रास्ते पर पड़ने वाले जो प्रमुख व्यापारिक शहर थे उनमें पंद्रह पंद्रहवीं सोलहवीं शताब्दी से लेकर सत्रहवीं अठारहवीं शताब्दी तक कैसे भारतीय कारोबारियों का राज था, कौन लोग थे जो अस्त्राखान के शाह थे, कौन लोग थे जो बाकू में, में आ, बाकू के बाजार पर कारोबार करते थे, कौन लोग थे जो इस्फहान और काजविन से ट्रेड करते थे और पूरे पर्शिया से लेकर आ, मास्को और निजनी तक जाकर ट्रेड करते थे। हम आपको वो किस्सा बताएंगे भारतीय व्यापारियों के और भारतीय कारोबार के उस ट्रेड रूट का हिस्सा जहां भारतीयों का सिक्का चलता था। इस बार जरूर जानिएगा कि अस्त्राखान और बाकू के शाह कौन से थे, जहां से अब दोबारा नए सिरे से व्यापार शुरू हो रहा है, जिस रास्ते से दोबारा व्यापार शुरू हो रहा है।
बिल्कुल, तो यानी कि ये रास्ता नहीं है, कहानी पुरानी है। पुरानी कितनी पुरानी है ये कहानी, रास्ता कितना पुराना है, ये इस बार किस्सों के सिक्के में अंशुमान जी आपको बता रहे हैं। फिलहाल आज के Economicom में इतना ही। आप सब जुड़े इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। सर आपका भी शुक्रिया अर्थात की नई किश्त लाने के लिए। अगले रविवार सुबह सवा ग्यारह बजे आपसे फिर मुलाकात होगी Economicom में, और कल शाम को सात बजे मनी सेंट्रल में तो मिल ही रहा हूँ। नमस्कार।